जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता की सिद्धि प्राप्त करने के तीन तरीके, जिनका इस्तेमाल करके आप घर में केवल 21 दिन में सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ भक्तों, आज मैं आप लोगों को तीन ऐसे तरीके बताने जा रही हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तीनों में से अगर आप किसी भी एक का इस्तेमाल करते हैं, वो भी लगातार प्रतिदिन, तो हंड्रेड परसेंट ये मेरी गारंटी है। और माँ काली की कसम भाई, आपकी दिव्य दृष्टि हो, कुछ भी हो, जब आपको सिद्धि मिल जाती है तो दिव्य दृष्टि वृष्टि सब अपने आप खुल जाती है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है देवी देवता की सिद्धि प्राप्त करना। अगर आप काली माँ के भक्त हैं तो आपके लिए माँ काली की सिद्धि प्राप्त करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अन्य देवी देवता के भक्त हैं तो उनकी भी सिद्धि प्राप्त करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब तक आपके पास किसी देवी देवता की सिद्धि नहीं होती तब तक आप कुछ भी नहीं हो। पूजा पाठ बेशक करो, लेकिन वो बात आप में नहीं होती जो एक भगत, एक तांत्रिक में होती है। तो अभी आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आप इसे लास्ट तक देखते हैं तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखते हैं तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। काली माता की सिद्धि प्राप्त करने के तीन तरीके, जिनका इस्तेमाल घर में करके केवल 21 दिन में ही आप सिद्धि को प्राप्त कर सकते हो। तो मैं आपको पूरी जानकारी के साथ ही इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए, सिद्धि सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, चाहे फिर काली माँ की हो, चाहे फिर किसी भी देवी देवता की हो। सिद्धि से क्या होता है, सिद्धि को प्राप्त करने के बहुत फ़ायदे होते हैं। जैसे पहली चीज़, अगर हम कोई भी कार्य देवी देवता से बोलते हैं तो वो होने लगता है। अगर हमने जिस चीज़ पे हाथ रख दिया कि भाई हमें ये चीज़ चाहिए तो वो चीज़ हमें मिलती है, क्योंकि हमारे देवी देवता ही हमें देते हैं। और तीसरी चीज़, आपके घर में कभी भी नेगेटिव शक्ति का वास नहीं होता, हमेशा आपके देवी देवता आपके घर में चौबीसों घंटे विराजमान रहते हैं। चौथी चीज़, आपको कभी भी किसी भी भगत के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप आसानी से अपने घर में ये सिद्धि प्राप्त करके किसी भी भूत प्रेत जिंद मसान को मिनटों में हैंडल आप खुद ही कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास माता की सिद्धि है। तो सिद्धि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अब मैं आपको तीन तरीके बता रही हूँ, इसे ध्यान से सुने। देखिए, अगर आप चाहते हैं 21 दिन में आपको माँ काली की या फिर अन्य देवी देवता की सिद्धि मिले, मतलब जिसकी आप पूजा पाठ मान्यता करते हैं, तो देखिए, आपको कुछ नहीं करना, बस अपने देवी देवता के दिन, जो देवी देवता आप पूज रहे हैं, उन देवी देवता का जो भी दिन होता है, जैसे माँ काली का शनिवार का होता है और मंगलवार का भी होता है, तो हफ्ते में दो बार माँ काली के नाम का हवन अपने घर में ज़रूर करें। और हवन किस में करें? खप्पर में। जो मट्टी का खप्पर होता है उसके अंदर हवन करना अगर आपने शुरू कर दिया तो भाई साहब आप यकीन मानो या मत मानो, मैं इतनी आपको गारंटी बता दूं, 21 दिन में ही आपको माता काली की सिद्धि मिल जाएगी। मिल जाएगी नहीं, मिलती है। जब आप करोगे आपको अपनी आंखों से स्वयं चमत्कार दिख जाएगा। और पहला मैंने आपको तरीका बता दिया, और हवन कैसे करते हैं वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही रखा है। अगर नहीं भी आपको पता है तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको पूरा रिप्लाई दूंगी और बताऊंगी कैसे आपको नॉर्मल अपने घर में ये हवन करना है। अब तीसरी चीज़ में मैं आपको बताऊं, देखिए अगर आपको माँ काली की सिद्धि चाहिए तो कुछ मत करो, हवन करो या मत करो, आपकी मर्जी है। मैं तो तीन तरीके बता रही हूँ, अब तीनों में से जो भी आपको आसान लगे, जो भी आपको सही लगे, तीनों में से आप एक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो करना क्या है, जैसे सुबह पूजा करते हैं और शाम को पूजा करते हैं। पूजा करने के बाद माता का ध्यान करें अलग से बैठ के धरती के स्थान पे। धरती के स्थान पे अपना आसन बिछाएं और आसन आपका एक ही होना चाहिए, बार बार आसन को बदलना नहीं है। और आसन आपने यहीं लेके आए दुकान से, और जब भी इस पे बैठे तो गंगा जल की छींटे मार के बैठे और अपने दोनों हाथों को मोड़ के और अपनी माँ काली का ध्यान करें। अब अगर समझ लो आप ध्यान करना सीख गए, उसके बाद आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी ज़िंदगी में, आपको इसी से ही माता की सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, अब मैंने आपको दूसरा तरीका भी बता दिया है। मात्र आप ध्यान करें तो कितने समय तक करें, कम से कम आप 20 से 25 मिनट माता का ध्यान ज़रूर करें। माता को पूरी तरीके से अपने दिमाग में, मन में बैठा लें, मतलब ध्यान पूरा माता की ओर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ध्यान करने बैठे हैं माता का और कर रहे हैं किसी और चीज़ों का, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। माता का ध्यान करने बैठ रहे हो तो पूरा फोकस, पूरा ध्यान माता की ओर ही होना चाहिए। ठीक है, अब मैं लास्ट आपको तीसरा तरीका बताने जा रही हूँ जिसके त, जिसके ज़रिए से आप सिद्धि को जल्दी प्राप्त कर सकते हैं इक्कीस दिन में ही। और वो तरीका ये है, जैसे मान लीजिए आपके पास रुद्राक्ष की माला हो, हकीक की माला हो, ब्लैक मोती वाली, कैसी भी माला हो, जिस माला से आप जाप करते हैं उसी का आपको इस्तेमाल करना है। करना क्या है, जैसे देखिए आप मान लीजिए जाप करो, सुबह करो, शाम को, जब भी आप जाप करते हो तो आप लोगों को क्या करना है, जाप के समय एक नींबू लेना है। ठीक है, एक नींबू को आपको काट लेना है चक्कू से। चक्कू से काट के उसे आपको अपने हाथ में रखना है। मतलब माला को आपको सीधे हाथ से पकड़ना है और उल्टे हाथ में नींबू को काट के लाल सिंदूर लगा के अपने हाथ में रखना है। और जी जैसे ही आप माता के मंत्र का जाप करते हैं, मतलब जाप करना शुरू करते हैं, तो नींबू को आपको ऐसे ही अपने हाथ में रखना है और 108 बार आपको मंत्र बोलना है, जिससे भी आप जाप कर रहे हैं। मतलब जो अपनी पूजा पाठ में जिस मंत्र का आप पहले से जाप करते आए हैं उसी का आपको इस्तेमाल करना है। बस अपने उल्टे हाथ में आपको एक नींबू काट के रखना है और फिर आपको जाप करना शुरू करना है। ये एक ऐसा तरीका बताया है जो सबसे आसान है और जितने लोग मंत्र जाप करते हैं उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट है। और यदि मान लीजिए आप ऐसा करते भी हैं तो 21 दिन अपने काउंट करके पहले से चलना, 21 दिन में ही आपको माता की सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। उसके बाद से जो काम आप माता से कराओगे वो मिनटों में सिद्ध होने लगेगा और जैसा आप चाहोगे मतलब वैसा ही होगा। इतनी सिद्धि की पावर होती है और सिद्धि सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है हर एक भक्त को प्राप्त करना। तो चलिए मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार।